pregnancy के दौरान ये चीज़ें बहुत कॉमन सी समस्या देखी गई है कि एक प्रेग्नेंट लेडी को बहुत सारे दर्द से गुजरना पड़ता है, जैसे कि नाभि के निचले हिस्से में दर्द, कमर में दर्द, पैरों में दर्द रहना, गर्दन में भी दर्द रहना और कह सकते हैं कि सर में भी दर्द रहना। इसके अलावा भी कुछ अंग होते हैं जिनमें दर्द की समस्या बराबर बनी रहती है। तो ये जो दर्द है ये किसके संकेत होते हैं, इन सारे दर्द से हमें आराम कैसे मिलेगा, हमें क्या-क्या करनी चाहिए अपनी pregnancy के अंदर कि इस दर्द को कम कर सकते हैं। और साथ में बताया जाएगा कि अगर आपका शरीर कुछ संकेत दे रहा है तो उस गुप्त संकेत को भी समझिए और साथ में ये जानिए कि क्या ये आपकी जो pregnancy है वो हेल्दी चल रही है। क्योंकि कुछ जो पहली बार माँ बन रही होती है उनको एक समस्या सबसे ज़्यादा रहती है कि उनको लगता है कि मुझे इतना पर्सनली प्रॉब्लम हो रहा है, हाथों में, पैरों में, पेट में, चाहे जो भी समस्या है, तो मैं परेशान हूँ तो बच्चा क्या होगा, क्या वो भी परेशान होगा या फिर वो बिल्कुल मज़े में होगा। तो इसका क्लियर कट आंसर सिंगल एक वीडियो के अंदर मैं देने वाली हूँ। डाउट भी क्लियर होंगे और जो मन में सोच रही है वो सारे सवालों के जवाब भी मिलने वाले हैं। हे गाइस, मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को भी साथ ही साथ में लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पे हम बात करेंगे इस चीज़ के ऊपर कि pregnancy में दर्द अंगों में बना रहना कारण क्या-क्या होता है। वैसे तो दर्द बने रहने के बहुत सारे कारण देखे गए हैं, बट सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि शरीर के अंदर जो चेंजेज आते हैं, आपका शरीर बहुत सारा कार्य करता है। जैसे ही pregnancy कंसीव होती है उस बच्चे का भरण पोषण की जिम्मेदारी एक माँ के ऊपर आ जाती है और साथ में पूरे टाइम अपने पेट में उस बच्चे को कैरी करना, जो कि एक भार से कम नहीं होता है। खैर स्टार्टिंग में समझ नहीं आता है, लेकिन लास्ट 8 या 9 मंथ के अंदर बहुत ज़्यादा पेट निकलने के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। हम बात करते हैं पेट दर्द, नाभि के नीचे में दर्द क्यों होता है? क्योंकि बच्चे का वज़न बहुत ज़्यादा होता है, जिस कारण से निचले हिस्से में नाभि के पास ज़्यादा प्रेशर जाता है और यही कारण है कि ब्लेडर भी चिपटा होता है, जिस कारण आप बार-बार यूरिन पास करने भी जाने लगती हैं। और साथ में ये चीज़ें भी देखी गई है कि ये जो दर्द है ये ठीक हो जाता है। कैसे ठीक होगा? आ, कह सकते हैं कि डिलीवरी होने के बाद ही ये दर्द ठीक होता है। कमर दर्द की बात करते हैं। कमर दर्द बढ़ते हुए वजन के साथ अपने बॉडी को आप कैरी करते हो, रीढ़ की हड्डियां जो है वो हल्की टेढ़ी या बेंड हो जाती है, जिस कारण से कमर दर्द होता है। कमर दर्द को कैसे ठीक कर सकते हैं? नॉर्मल सी बात है, इसके ऊपर आप बस मसाज कीजिए। तेल का मसाज, ओलिव ऑयल, नारियल तेल, जो मन में आए उसका मसाज अपने हस्बैंड से करवाइए, क्योंकि इससे आपको आराम मिलेगा तो कमर दर्द से काफ़ी राहत ज़रूर मिलेगी। पैरों में दर्द होना, क्योंकि आपका बढ़ता हुआ वजन होता है, पैरों की नसें दबने लगती है जिस कारण होता है। अगेन बात किया जाए गर्दन में दर्द की, तो हम कंफर्टेबल सो नहीं पाते हैं pregnancy के अंदर, जिसलिए गर्दन में दर्द होती है। रही बात सर में दर्द की, तो सर में दर्द तो आप लोगों को ऑलरेडी पता है क्यों होता है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सोचती हैं, उन बातों उन पहलुओं को भी सोचती हैं कि शायद वो होगा या नहीं होगा, जो भी है पास्ट के बारे में, कुछ फ्यूचर के बारे में सोच लेती हैं और प्रेजेंट की सिचुएशन देखकर परेशान होने के कारण सर में दर्द रहता है। सो गाइज रिलैक्स रहिए। और कुछ महिलाएं तो नॉर्मल डिलीवरी होगा कि सिजेरियन होगा उसी बात से लेकर डरते रहती है। गाइज डरना किसी भी केस में नहीं है, क्योंकि जो होना होगा वही होगा। सो, लेकिन आप अपनी नॉर्मल डिलीवरी की पॉसिबिलिटीज़ को बढ़ा सकती हैं और जब भी आप नॉर्मल डिलीवरी की पॉसिबिलिटीज़ को बढ़ाएंगी, चांसेस बनेगी नॉर्मल डिलीवरी की। और मेरे Prime Mom चैनल पे ऐसे ऐसे वीडियोस मैंने पोस्ट किए जिससे कह सकते हैं हज़ारों नहीं लाखों महिलाओं को फ़ायदा मिला है, तो आपको भी ज़रूर मिलेगा। मिलती हूँ कल की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।